बोलिये भगवान अनंत की जय अनंत चतुरदशी की आपको शुब कामनाएं। युधिश्टिर कवरों के छल से जुवे में राज हार बैठे थे। ऐसे में पांडों का दुख दूर करने के लिए स्रीकृष्ट ने उन्हें अनंत चतुरदशी का वलत करने के लिए कहा। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष को अनंत चतुरदशी पढ़ती है। अनंत चतुरदशी का हिंदु धर में खास महत्व है। इस दिन भगवान विश्टू की पूजा अर्चना की जाती हैं, इसके साथ ही अनन्त चतुरदशी पर गणे जी का विसरजन भी किया जाता है। अनंत चतुरदशी पर श्री हरी या विष्टु जी की पूजा बेहत खास बने जाती है ऐसा कहा जाता है कि जो वेक्ति अनंत चतुरदशी पर भगवान विष्टु की विधिवदान से पूजा करता है उसके जीवन से समस्त संकट दूर हो जाते हैं जैसे हमने आपको पहले भी बताया कि युदिश्टिर कवरों के छल से जुए में राजहार बैठे थे ऐसे में पांड़ों का दुख दूर करने के लिए स्री कृष्ट ने उन्हें अनंत चतुरदशी का वर्थ करने के लिए कहा कृष्ट जी ने कहा कि इससे पांड़ों को हरहाल में राज़ वाप के अनंत के सामने रख दिया जाता है इसके बाद कुछ लोग हवन भी करवाते हैं अब अनंत देव का ध्यान किया जाता है बता दें कि अनंत चतुरदशी के वरत में एक समय बिना नमक के बोजन करने का विवधान है हाला कि इस तरह नीरहर रहने के वह ज्यादा सुब माना गया है इससे भाओन अनंत या भवान विष्टू की क्रिपा बरसती है तो भवान अनंत आप पर लोक्रबा बरसाएं और आपके जिवन में जो भी कष्ट हैं जो भी बाधाएं जो भी दिक्कत हैं वो दूर हो आपके जिवन में यश्प और किर्थी विद्धिमान हो यही हमारी शुब कामना है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगाएं विजबूक पिच पर लाइक करें और यूटूब पर सबस्क्राइब करें करताओं से सीधे समबाद करता हूं मैं जन्ता के सवालों का जवाब ढूनता हूं मैं सच हूं मैं ललूराम हूं ललूराम.com सच कहेंगे ललूराम नए आउतार में नए अन्दाज में अपने उसी तेवर के साम आपका ललूराम.com नाम वही अन्दाज नया 36 गड़ की सबसे विश्वसनी न्यूज वेबसाइड ललूराम.com सच कहेंगे ललूराम झाल